एक आखिरी सवाल, क्योंकि लोग कहेंगे आपने उनसे तनाव के बारे में क्यों नहीं पूछा, और मैं कहूँगा मैं तनाव को परिभाषित नहीं कर सकता। लोग मुझसे बहुत सारे सवाल पूछते हैं और वे जानते होंगे कि मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूँ, पर हम शब्दों में फंस जाते हैं। क्या हम क्या हम तनाव को कोई परिभाषा दे सकते हैं?
मैं आपको यह बताना चाहता हूं, कुछ सालों पहले जब मैं पहली बार अमेरिका गया, जहां भी मैं जाता सभी तनाव मैनेज करने की बात कर रहे थे। मैं वाकई समझ नहीं पा रहा था, क्योंकि मेरे हिसाब से हम उन चीजों को मैनेज करते हैं जो हमारे लिए कीमती होती हैं, ठीक है?
Okay?
हमारा बिजनेस, हमारा परिवार, हमारा पैसा, हमारी संपत्ति, हमारे बच्चे, हम इन सब चीजों को इसलिए मैनेज करते हैं क्योंकि ये चीजें हमारे लिए कीमती हैं। कोई तनाव को मैनेज क्यों करेगा? मुझे ये समझ नहीं आया। मेरे आसपास हर कोई यही बोल रहा था, तनाव मैनेज करो। मैंने कहा, तनाव क्यों मैनेज करें? मुझे बाद में समझ में आया कि इन लोगों ने मान लिया है कि तनाव उनके जीवन का एक हिस्सा है।
Stress is not a part of your life.
तनाव जीवन का हिस्सा नहीं है। तनाव इसलिए है क्योंकि आप अपने सिस्टम को संभाल नहीं पा रहे। तनाव आपके काम की वजह से नहीं है। प्रधानमंत्री तनाव की शिकायत कर रहे हैं, चपड़ासी भी तनाव की शिकायत कर रहे हैं। इनके अलावा हर दूसरा व्यक्ति भी कह रहा है कि उसकी नौकरी तनावपूर्ण है, और बेरोजगार लोग भी तनाव में हैं।
<laughs>
उनके पास करने को कुछ नहीं है, तब भी उन्हें तनाव है। आप अपने काम से पीड़ित हैं। अगर आपको काम से निकाल दें तो क्या आप आनंदित हो जाएंगे?
नहीं।
नहीं। तो तनाव नौकरी की वजह से नहीं है, बात साफ है, है ना? बात बस यही है कि आप अपने शरीर, अपने मन, अपनी भावनाओं, अपनी ऊर्जा और अपनी केमिस्ट्री या किसी भी चीज को मैनेज करना नहीं जानते। आप इत्तेफाक से जी रहे हैं, तभी सब कुछ तनावपूर्ण है। आप ऐसी कार में बैठ रहे हैं जिसका कोई स्टीयरिंग ही नहीं है, या आप अपनी कार में बैठते हैं, अगर आप यहां मोड़ते हैं तो कार कहीं और मुड़ जाती है। आपको तनाव ही होगा, है ना?
हाँ,
तो फिलहाल आप ऐसी मशीन चला रहे हैं, इसे समझे बिना आप बस संयोग से चले जा रहे हैं जीवन में डगमगाते हुए, आपको तनाव ही होगा। तो तनाव आपके काम या जीवन की परिस्थितियों के कारण नहीं है। तनाव बस इसलिए है क्योंकि आप अपने सिस्टम को मैनेज करना नहीं जानते। जिस चीज से आपको तनाव होता है, कोई दूसरा उससे आसानी से निकल जाता है, है ना?
सही है।
तनाव बाहरी चीजों की वजह से नहीं है, भीतरी स्थिति को न संभाल पाना ही इसकी वजह है, ना कि बाहरी स्थिति को। हमारे जीवन की क्वालिटी इसलिए नहीं बदली कि हम अपने जीवन की चीजें बदल देते हैं। क्वालिटी बदलती है क्योंकि हमने जीवन का संदर्भ बदल दिया। कोई सुंदर जीवन जी रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सुबह उठकर कुछ अलग करता है। वो भी टॉयलेट जाता है, वो भी दांत ब्रश करता है, वो भी सामान्य चीजें ही करता है, पर उसका जीवन जादुई और सुंदर है क्योंकि संदर्भ अलग है। कुछ लोगों के साथ तब होता है जब वे किसी के प्यार में होते हैं, वे वही काम कर रहे होते हैं। अचानक किसी से प्यार हो गया और सब कुछ बदल गया क्योंकि उनके जीवन का संदर्भ बदल गया है। पर प्रेम से बाहर आने पर फिर से उनके जीवन का संदर्भ बदल जाता है और वे दुखी हो जाते हैं। अब संदर्भ अपनी इच्छा से बदला जाता है। ये सिर्फ अपनी इच्छा से ही बदला जा सकता है। शायद अपनी इच्छा से दूसरी चीजों को बदलना संभव ना हो, क्योंकि जीवन की चीजों को बदलने के लिए आपको उस माहौल से इजाजत लेनी होगी जिसमें आप मौजूद हैं, है ना?
हाँ,
पर जीवन के संदर्भ को बदलने के लिए आपको किसी की इजाजत की जरूरत नहीं है। ये बाहरी चीजों से बिल्कुल भी तय नहीं होता। तो एक दिन तीन आदमी एक ही जगह काम कर रहे थे। एक और व्यक्ति आया और पहले से पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो? उसने ऊपर देखा और कहा, क्या तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? मैं पत्थर काट रहा हूं, क्या तुम अंधे हो? उस व्यक्ति ने अगले आदमी से पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो? उस आदमी ने ऊपर देखा और कहा, अपना पेट भरने के लिए कुछ काम कर रहा हूं। जो मुझे करने को कहा जाता है मैं वही करता हूं, मुझे बस पेट भरना है। वो तीसरे आदमी के पास गया और पूछा, तुम यहां क्या कर रहे हो? वो आदमी बहुत आनंद से खड़ा होकर बोला, मैं यहां एक सुंदर मंदिर बना रहा हूं। वे सभी एक ही चीज कर रहे हैं, पर उस काम का उनका अनुभव पूरी तरह से अलग है। हर इंसान अपने जीवन के हर पल में इन तीन तरीकों में से एक अपनाकर कोई काम करता है और इसी से उसके जीवन की क्वालिटी तय होती है, न कि उसके काम से। आप कितना सरल काम कर रहे हैं या कितना मुश्किल काम कर रहे हैं, इससे जीवन की क्वालिटी नहीं बदलती। आपके काम का संदर्भ क्या है, इससे जीवन की क्वालिटी बदलती है, है ना?
बिल्कुल।